जिला सामने अस्पताल में जिला धिकारी कुम्बेज करने ए आर्टी सेंटर का निरिक्षन किया इस समय जिला शेल चिकित सक डॉक्टर दीपचन सोयाम अधिरिक्तर जिला चिकित सक डॉक्टर टेंभू ने उपस्तित थे जिला सामने अस्पताल में नेत्र प्रशिक्षन कक्षा में दिन बादिन बढ़ती मरीजों की संख्या को देख्ते हुए जिलाधिकारी कुम्बेजकर ने जिलाध शेलर चिकित्सा को चिकित्सा अधिकारी नर्स एवं अन्य स्टाप की संख्या बढ़ाने के निदेश दिये इसके बाद उन्होंने ART सेंटर का दोरा किया वहाँ अच्छे काम और व्यवस्ति धंग से चल रहा है इस पर जिलाधिकारी ने संतोश्वेक्त किया ART केंदर 2009 से कारियरत है और अब तक इस केंदर में कुल 4818 रोग्यों का इलाज किया गया है लाभाती नियमीद ART पर दवाए और सेवाए ले रहे है डॉक्टर सोयाम ने बताया कि पंजीकरूत लाभातियों की 6 महा बाद नियमीद रूप से CD4 एवं वाइरल लोड की चार्ज की जारी है तथा वाइरल लोड सप्रेशन पंचानबे प्रतिशत है संदिक दक शेयरोग लाभातियों की नियमीद रूप से चार्ज कर सेवाए प्रतान की जारी है इसो शुरूत और टोकन प्रनाली के साथ पिछले एक वर्ष से ART किंडर में काम शुरू है साथ ही लाभातियों के बेतर स्वास्त और समुपदेशन के लिए चार समुपदेशकों के समान रूप से स्विकार किया गया है ऐसी जानकारी डॉक्टर सोयाव ने दी है भंडारा कुंद्य जीला वासियों के लिए खुश खबर है अब आपका मन पसंद चैनल BS Crime Media News अब आपके केबल नेटवर्क पर जी हाँ अपने केबल नेटवर्क के एसीन चैनल नंबर 13 पर उपलब्द है BS Crime Media News पर खेल राजनीती, क्राइम, साहित्य वा अन्य खबरे प्रकाशित की जाती है हमारे साथ जूटने के लिए तथा हमारे चैनल में खबरे विज्यापन आदी के लिए संपर्क करे 8669151757 पर